दांतों में सड़न की वजह से खोखले हुए दांत का modern treatment caries arrest technique होता है। इसमें पेशेंट की उम्र, तकलीफ कब से और कितनी गंभीर है, पहली बार कब हुई थी और क्या परिवार में दांत से रिलेटेड कोई जेनेटिक प्रॉब्लम तो नहीं, इन सब का पता लगाते हैं। ये तो सभी जानते हैं कि बच्चे हो या बड़े, सभी को फास्ट फूड के साथ चॉकलेट खाना बेहद पसंद होता है, लेकिन ज्यादा खाना और ब्रशिंग से बचना दांतों की सेहत को नुकसान पहुंचाता है। Chocolate, biscuit, pizza, burger including other soft drink और फूड में व्हाइट शुगर का यूज बहुत ही ज्यादा होता है। व्हाइट शुगर एसिड बनाती है, जिससे दांतों में सड़न होती है। दर्द के साथ दांत कमजोर भी होने लगते हैं। ये फूड इंग्रेडिएंट स्टिकी होते हैं जो दांतों में चिपक कर नुकसान पहुंचाते हैं और कोल्ड ड्रिंक से भी दांतों की तकलीफ बहुत ज्यादा बढ़ती है। अब देखते हैं दांतों में फ्लोराइड कंपाउंड कैसे भरा जाता है। दोस्तों, ये तभी यूजफुल है जब सड़न दांत की जड़ों में मौजूद नसों तक ना पहुंची हो। इसमें एक्सरे को देखने के बाद इलाज तय होता है। सिल्वर डायमीन फ्लोराइड कंपाउंड को सड़न वाले दांतों में भरते हैं। इसके बाद दांतों का हमेशा ख्याल रखना होता है। ऐसे बच्चे जिनकी उम्र बहुत कम होती है, किसी मानसिक रोग से पीड़ित हैं, साथ ही वे बच्चे किसी वजह से पूरा इलाज नहीं ले सकते, उनके लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन पर जोर देते हैं जिससे वे अपने दांतों का ख्याल रखना खुद से सीख जाएं। ध्यान रखें, बच्चे को 3-3 महीने में फॉलोअप के लिए बुलाकर पहले और प्रेजेंट के एक्सरे का कंपैरिजन करते हैं, जिससे दोबारा इन्फेक्शन का डाउट ना रहे। इसके लिए रात को सोने से पहले ब्रशिंग करना बहुत जरूरी है। इस प्रोसेस के तहत बच्चे खुद को फ्यूचर में होने वाली परेशानी से बचा सकते हैं। बच्चा जब ब्रश कर लेता है तो पेरेंट्स को उसका मुंह खुलवा कर देखना चाहिए, जिससे पता चल सके कि उसके दांत में कुछ फंसा या चिपका तो नहीं है। दोस्तों, बच्चों को चॉकलेट, बिस्किट, दूसरे फास्ट फूड खाने के लिए एकदम से मना भी नहीं किया जाता। ऐसे में उसे ये समझाया जाता है कि इसे इस तरह के खाद्य पदार्थ खाने से दांतों को नुकसान होता है और खाने के बाद दांतों को इन्फेक्शन से मुक्त रखने के लिए ब्रश करना बहुत ज्यादा जरूरी है। ज्यादा कोशिश करें कि बच्चों को बाहर की चीजें खाने से परहेज कराएं। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर कीजिए। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। धन्यवाद।